नमस्कार दोस्तों, K channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, Skin care करना बहुत ज़रूरी होता है और हर किसी को अपनी Skin care करनी चाहिए। स्क्रबिंग, फेस पैक और समय-समय पर फेशियल भी करते रहना चाहिए। अगर आप होममेड फेशियल करती है तो ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, और अगर आपके पास फ़िलहाल समय नहीं है और आप बहुत ज़्यादा अच्छा और गोल्ड जैसा निखार पाना चाहती है तो आप घर पर ही गोल्ड फेशियल जैसा निखार आप पा सकती हैं। आज के वीडियो में मैं आपके लिए आपके किचन में मौजूद चीज़ों से एक ऐसा फेशियल लेके आई हूँ जिससे आप गोल्ड फेशियल जैसा निखार आप पा सकते हैं। इसमें न तो ज़्यादा मेहनत लगेगी और न ही किसी कैमिकल का इसमें प्रयोग किया गया है और ये आपकी स्किन को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा और ये बहुत ही बेहतर रिजल्ट आपको देगा। घर पर ही गोल्ड फेशियल करने के लिए सबसे आप पहले तो आपको क्लींजिंग करनी होगी। क्लींजिंग करने के लिए आपको थोड़ा सा कच्चा दूध लेना होगा जिससे आपकी स्किन बहुत अच्छे से क्लीन हो जाए, क्योंकि क्लींजिंग करने, अगर आप क्लींजिंग करेंगे तो आपकी स्किन क्लीन हो जाएगी, धूल मिट्टी आपकी स्किन से निकल जाएगी और आपकी स्किन फेशियल के लिए तैयार हो जाएगी। इसके लिए आपको कच्चा दूध लेना है और कॉटन को दूध में डिप करके अपने चेहरे को अच्छे से सफाई करनी है। और अगर आप देखती हैं कि आपके फेस से बहुत ज़्यादा गंदगी निकल रही है तो आप रुई को बार-बार चेंज कर सकती है। आप चेंज करके और फिर दोबारा से दूध में डुबोकर उससे साफ कर, करती रहिए। जब तक आपके फेस से गंदगी निकल रही है आप रुई चेंज कर करके आप बहुत अच्छी तरह से अपने फेस को दूध से क्लीन करिए। इससे आपका फेस फेशियल के लिए तैयार हो जाएगा और आपके फेस से सारी गंदगी निकल जाएगी। क्लींजिंग करने के बाद बारी आती है स्क्रबिंग की। स्क्रबिंग से बहुत ज़्यादा आपकी स्किन क्लीन हो जाएगी और जितनी भी डेड स्किन होती है वो निकल जाएगी और स्किन ग्लो करेगी। अगर आप बहुत अच्छी तरह से स्क्रबिंग करते हैं तो इस फेशियल का बहुत ही ज़्यादा अच्छा निखार आएगा आपके फेस पर और आपका फेस बहुत अच्छे से ग्लो करेगा। स्क्रबिंग करने के लिए आपको दो चम्मच चीनी को थोड़ा सा दरदरा पीस लेना है और उसमें शहद और नींबू को ऐड करना है और अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेना है, एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेना है। आपको इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा गाढ़ा सा ही पेस्ट बनाना है और इससे फिंगर की हेल्प से आपको राउंड राउंड करके अपने फेस और अपने नेक पर बहुत अच्छे से आपको मसाज करनी है और स्क्रबिंग करनी है। अपनी नोज़ एरिया पे भी आप अच्छे से इससे स्क्रबिंग करें, अपने होठों के नीचे, माथे पर, अपनी गाल पर, मतलब काफ़ी अच्छी तरह से फिंगर की हेल्प से आप स्क्रबिंग करें। और स्क्रबिंग करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको अपनी फिंगर को बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से नहीं चलाना है, बहुत ही हल्के हाथों से, बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से आपको स्क्रबिंग करनी है, वरना आपकी स्किन को नुकसान हो पहुंचेगा अगर आप बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से स्क्रबिंग करेंगे तो। ठीक है, कम से कम पाँच मिनट आपको बहुत अच्छी तरह से स्क्रबिंग करनी है और आप देखेंगे कि जब आप कम से कम पाँच मिनट इससे अच्छे से स्क्रबिंग करेंगे तो आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट फील होगा आपको, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मुलायम आपकी स्किन इससे हो जाएगी। ठीक है, थर्ड स्टेप आता है भाप लेना। आप एक, आपको क्या करना है कि आपको, आपको एक बाउल में गर्म पानी लेना है, गर्म पानी आपको लेना है और उसमें आपको अपने फेस को उस बाउल के ऊपर कर लेना है और ऊपर से आपको अपने फेस के ऊपर आपको एक तौलिया ढक लेना है ताकि जितनी भी भाप है वो सीधे आपके फेस पर आए। ठीक है, भाप जब सीधे आपके फेस पर आएगी तो आपकी स्किन के जो पोर्स हैं वो खुलेंगे और आपकी स्किन अच्छे से सांस ले पाएगी। कम से कम ये भाप आपको पाँच मिनट लेनी है। ठीक है, जब आप पाँच मिनट ये भाप लेंगे तो आपको खुद ही फील होगा कि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम हो जाएगी। अब बारी आती है फेस मास्क की, क्योंकि भाप लेने के जो बाद जो पोर्स खुले हैं उन्हें बंद करना भी बहुत ज़रूरी होता है। और ये फेस, फेस मास्क जो है ये आ, घर में ही आपके किचन में मौजूद जो सामग्री है उनसे तैयार किया गया है और बिल्कुल नेचुरल है, इससे कोई भी साइड इफेक्ट आपको नहीं होगा और बहुत अच्छा ग्लो आएगा इस मास्क का। इस मास्क को तैयार करने के लिए आपको आधा चम्मच हल्दी लेना है और एक चम्मच शहद और एक चम्मच नींबू, एक चम्मच दही, एक चम्मच नारियल का तेल और एक चम्मच आपको बेसन लेना है और इन सबको बहुत अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगता है कि ये पेस्ट थोड़ा पतला हो गया है तो आप इसमें बेसन थोड़ा और ऐड कर सकते हैं और अगर आपको लग रहा है कि पतला हो गया है तो आप कुछ और चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप उसमें थोड़ा दही ऐड कर लीजिए तो वो थोड़ा और पतला हो जाएगा। आप जैसे भी आप, क्योंकि आपको थोड़ा सा इसका गाढ़ा पेस्ट बनाना है तो उसी हिसाब से आप इसमें सामग्री ऐड कर सकते हैं। फिर आप इसका जब थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट बन जाए, इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स करके आप अपने फेस और नेक पर काफ़ी अच्छी तरह से इसे लगा लीजिए और 20-25 मिनट के लिए आप इसे ऐसे ही छोड़ दें।
जब ये सूख जाए तो आप हल्के हाथों से दो मिनट के लिए अपने फिंगर से अपने पूरे फेस की मसाज करें और फिर मतलब गीले हाथ करके और पूरे फेस की दो मिनट के लिए आप मसाज करें और फिर आप अपने फेस को अच्छी तरह से धो लीजिए। आप देखिएगा कि इसका इतना अच्छा इफ़ेक्ट आपको दिखेगा, इतना अच्छा रिज़ल्ट आएगा, बहुत आपकी स्किन सॉफ्ट हो जाएगी, आपकी स्किन ग्लो करेगी और एक बहुत अच्छा निखार आपके चेहरे पर आएगा इस फेशियल से। अगर आप इसे पंद्रह दिन में एक बार कर लेती हैं तो आपके चेहरे पर हमेशा ग्लो रहेगा और आपकी स्किन पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। तो आप इस फेशियल को कम से कम पंद्रह दिन में एक बार तो ज़रूर ही ट्राई कर ले। तो दोस्तों आ, तो पार्लर में आप गोल्ड फेशियल के 500-600 से कम तो देते ही नहीं होंगे, 500-600 रुपए तो कम से कम लगते ही होंगे। लेकिन अगर आप ये गोल्ड फेशियल करें तो आप पार्लर जाना भी भूल जाएँगे, क्योंकि ये गोल्ड फेशियल जैसा ही निखार आपको देगा और आपकी स्किन बहुत बेहतर बनेगी और आपका कोई खर्चा भी नहीं आएगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, स्वस्थ रहिए, सुंदर बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।